Zaika India Ka यूट्यूब चैनल पर आज हम आपके लिए लेकर आए हैं Indian style spicy masala noodles की रेसिपी। इसकी रेसिपी बहुत ही आसान है और बच्चों को तो ये बहुत पसंद आने वाली है। काफ़ी व्यूवर्स की डिमांड थी कि आप बच्चों के टिफ़िन बॉक्स के लिए कोई रेसिपी शेयर करें, तो इस रेसिपी को आप ट्राई कर सकते हैं, बच्चों को ये बहुत पसंद आएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। Spicy masala noodles बनाने के लिए सबसे पहले हम नूडल्स बॉईल करेंगे, इसलिए हमने यहाँ पर चार कप पानी लिया है और पानी में हम ऐड करेंगे एक टीस्पून तेल। इसी के साथ हाफ़ टी स्पून नमक ऐड करेंगे और हाई फ्लेम पर इस पानी में एक उबाल आने देंगे। पानी अच्छे से बॉईल हो चुका है और अब हम इसमें ऐड कर देंगे नूडल्स। तो हमने यहाँ पर दो कप नूडल्स लिए हैं। इसे एक बार चला लेंगे और नूडल्स को बॉईल करते वक्त हम गैस की फ्लेम को बिल्कुल मीडियम रखेंगे। मीडियम फ्लेम पर नूडल्स को हमने पाँच से सात मिनट के लिए अच्छे से बॉईल कर लिया है और अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और छन्नी की मदद से इसका ज़्यादा का पानी निकाल लेंगे। अब हमने एक पैन में तीन टेबलस्पून तेल गरम कर लिया है। तेल गरम होने के बाद हम इसमें हाफ़ टी स्पून जीरा ऐड करेंगे। क्योंकि हम इंडियन स्टाइल masala noodles बना रहे हैं, इसलिए हम इसमें आठ से दस कढ़ी पत्ते भी ऐड कर देंगे। कढ़ी पत्ता यहाँ पर बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आप ना ऐड करना चाहें तो स्किप कर सकते हैं। इसे हमने तेल में अच्छे से सोटे कर लिया है ताकि इसका फ्लेवर रिलीज़ हो जाए। और अब हम इसमें दो मीडियम साइज़ की प्याज ऐड करेंगे। और यहाँ पर हम प्याज का कलर चेंज नहीं करेंगे, बस ये थोड़ी सी सॉफ्ट होने लगे इतना हम इसे फ्राई करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि प्याज थोड़ी सी सॉफ्ट होने लगी है। तो इस स्टेज पर हम इसमें ऐड कर देंगे हाफ़ कप बारीक कटी हुई शिमला मिर्च और हाफ़ कप बारीक कटी हुई गाजर। गैस की फ्लेम को हाई रखेंगे और इन वेजिस के क्रंची होने तक हम इनको थोड़ा फ्राई करेंगे। हाई फ्लेम पर डेढ़ से दो मिनट तक फ्राई करने के बाद आप देखेंगे कि गाजर और शिमला मिर्च थोड़े से क्रंची होने लगे हैं। तो इस स्टेज पर हम इसमें मटर ऐड कर देंगे। हमने यहाँ पर दो टेबलस्पून मटर लिए हैं और इसी के साथ हम इसमें ऐड करेंगे टमाटर। तो हमने यहाँ पर दो मीडियम साइज़ के टमाटर को बारीक काट लिया है और टमाटर के सॉफ्ट होने तक हम इसे थोड़ा और फ्राई कर लेंगे। आप यहाँ पर अपनी पसंद के हिसाब से कोई सी भी सब्ज़ी ऐड कर सकते हैं।
टमाटर के सॉफ्ट होने तक हमने इसे फ्राई कर लिया है और अब हम इसमें ऐड करेंगे एक चौथाई टीस्पून जीरा पाउडर, एक चौथाई टीस्पून हल्दी पाउडर, एक टीस्पून धनिया पाउडर, एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर और थ्री बाई फोर्थ टीस्पून यानी कि पौना चम्मच नमक। नूडल्स को बॉईल करते वक्त भी हमने नमक ऐड किया है, इसलिए अभी हमने इसकी क्वांटिटी कम रखी है। और इसी के साथ हम इसमें ऐड कर देंगे मैगी मसाला मैजिक। आप यहाँ पर मैगी मसाला मैजिक की जगह एक टीस्पून पास्ता मसाला भी ऐड कर सकते हैं। इसे अच्छे से मिला लेंगे और इसी के साथ हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। तो एक चौथाई कप पानी ऐड करके हमने इसे अच्छे से मिला लेना है और मसालों की कच्ची स्मेल दूर होने तक हम इसे भूनेंगे। दो से तीन मिनट तक मसालों का कच्चापन दूर होने तक हमने इसे लो फ्लेम पर भून लिया है। और अभी आप देख सकते हैं कि हमारी जो सब्जियां हैं वो सॉफ्ट नहीं हुई है, तो हम इसे कवर करके पकाएंगे ताकि सब्जियां अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। इसे लो फ्लेम पर पकते हुए पाँच मिनट हो चुकी है और आप देख सकते हैं कि मसाले भी अच्छे से भुन गए हैं और सारी सब्जियां सॉफ्ट हो गई है। अगर आपको नूडल्स में सब्जियां थोड़ी क्रंची रखनी है तो आप इसे ज़्यादा न पकाएं। तो अब इस स्टेज पर हम इसमें नूडल्स ऐड कर देंगे। तो नूडल्स को बॉईल करने के बाद हमने इसका ज़्यादा का पानी छन्नी की मदद से निकाल दिया था और अब हम इसे इसमें ऐड कर देंगे। इसे अच्छे से मिला लेंगे और नूडल्स ऐड करने के बाद इस मसाले के साथ हम नूडल्स को लो फ्लेम पर सिर्फ दो से तीन मिनट के लिए पकाएंगे। तो मसालों के साथ हमने नूडल्स को सिर्फ दो मिनट के लिए पकाया है और हमारे Indian style spicy masala noodles बनकर तैयार हैं। अगर आप इसे बच्चों के लिए बना रहे हैं तो लाल मिर्च की क्वांटिटी थोड़ी कम कर दीजिएगा। इसे बिल्कुल इंडियन स्टाइल बनाने के लिए इसे सर्व करते वक्त हम इसमें तीन से चार टीस्पून जितना देसी घी ऐड करेंगे। इससे नूडल्स का टेस्ट और भी बढ़ जाता है। सो फ्रेंड्स, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और कमेंट में हमारे साथ अपने एक्सपीरियंस ज़रूर से शेयर करें। फिर मिलेंगे Zaika India Ka यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।